है फ्रेंड्स, आप यूट्यूब के A to Z Hindi trick channel पे और मैं वन कुमार। दोस्तों मैं thunkable की नेक्स्ट टिप्स लेके आ गया हूं, जिसमें मैं आपको सिखाना हूं कि आप बिना किसी कोडिंग के किसी भी ऐप्स को कैसे बना सकते हैं। तो उसकी टिप्स मैं देते रहता हूं। तो इस बार मैं आपको ब्लॉक सेक्शन में जाने के बाद जो टेक्स्ट ऑप्शन होती है उसके अंदर आपको सेगमेंट टेक्स्ट की एक ब्लॉक मिलती है, तो उसका कहाँ आप यूज कर सकते हैं, उसका क्या काम है वो मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए जानते हैं कि सेगमेंट टेक्स्ट वाली ब्लॉक का यूज कब और कैसे होता है।
तो दोस्तों segment block का यूज हम लोग किसी भी टेक्स्ट या पैराग्राफ में का वर्ड कहाँ से स्टार्ट हो और उसका लेंथ क्या होनी चाहिए वो हम डिसाइड करने के लिए कर सकते हैं। तो चलिए इसे एक एग्जांपल के जरिए समझते हैं। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ और दो टेक्स्ट बॉक्स, तीन टेक्स्ट बॉक्स और उसके बाद एक लेवल ले लेता हूँ और एक बटन ले लेता हूँ और बीच में एक अरेंजमेंट ले लेता हूँ ताकि देखने में अच्छा लगे और इसके हाइट को कर देता हूँ फिल। तो बस डिज़ाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब चलिए ब्लॉक में चलते हैं। तो जैसे ही कोई बटन उन पर क्लिक करेगा तो यह लेवल में टेक्स्ट लिखेगा। तो अब यहाँ से सेगमेंट का ब्लॉक ले लेते हैं, टेक्स्ट segment text block. तो लेवल वन में क्या टेक्स्ट लिखेगा, तो यह टेक्स्ट बॉक्स वन का जो टेक्स्ट होगा और कितना से वह स्टार्ट करेगा, तो जो टेक्स्ट बॉक्स में जो नंबर रहेगा वो और इसका लेंथ क्या होना चाहिए, तो टेक्स्ट बॉक्स थ्री में जो नंबर रहेगा उतना। तो बस यह कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए इसे लाइव टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सकें। तो मैं टेक्स्ट बॉक्स वन में कुछ टेक्स्ट लिख देता हूँ। तो मैं अपने चैनल का ही नेम लिख देता हूँ, A to Z Hindi trick. तो यह कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ टू और इसकी लेंथ क्या होनी चाहिए, तो टेक्स्ट बॉक्स थ्री में हम लोगों ने दिया था, तो लेंथ मैं कर देता हूँ फाइव। और जैसे ही मैं बटन वन पे ओके किया, आप देख सकते हैं यह नंबर दो से स्टार्ट किया और यहाँ पे पांच वर्ड को यह लिख दिया। यहाँ पे स्पेस को भी यह काउंट किया। तो अगर मैं एट यहाँ पे कर दूँ, अब ओके किया, तो आप देख सकते हैं यह एट वर्ड को लिख दिया। और उसी तरह मैं यहाँ पे कर देता हूँ थ्री और यहाँ पे कर देता हूँ टेन। तो यह थ्री से स्टार्ट किया और टेन वर्ड तक इसने लिख दिया। तो आप अपने ऐप्स में इस तरह कुछ भी सिस्टम डालना चाहते हैं तो आप segment text block का यूज कर सकते हैं।
दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कोई भी सवाल कोई सुझाव तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आप बिना कोडिंग के ऐप्स बनाना सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Bye bye.